वह आठ बजे से पूर्व नहा चुका था को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे आज के इस वीडियो में। ये pastperfecttense का अफर्मेटिव सेंटेंस है और ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले सब्जेक्ट लिखना है। इस वाक्य में सब्जेक्ट वह और वह की इंग्लिश ही होती है, उसके बाद हैड लिखना है। उसके बाद यदि सेंटेंस नेगेटिव होता तो नॉट लिखते हैं, यहाँ पे नॉट का कोई काम नहीं है। तो हैड के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे। वर्ब है नहाना और नहाना को इंग्लिश में टेक बाथ कहते हैं। टेक बाथ का थर्ड फॉर्म होता है टेकन बाथ, ठीक है। उसके बाद सेंटेंस में कि आठ बजे से पूर्व इसकी इंग्लिश होती है बिफोर एट ओ क्लॉक। तो हमारा सेंटेंस बनता है he had taken bath before eight o'clock. लेकिन यदि सेंटेंस होता कि वह आठ बजे से पूर्व नहा लिया था, तभी ये pastperfecttense का ही सेंटेंस होता और इसकी इंग्लिश भी यही होती, he had taken bath before eight o'clock. यदि सेंटेंस नेगेटिव होता तो यहाँ पे हैड के बाद नॉट भी लिखते हैं, यहाँ पे नॉट का कोई काम नहीं है। दोस्तों, सिर्फ एक मिनट में किसी भी हिंदी वाक्य का englishtranslation और उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम भी सीखते रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।